नमस्कार बच्चों, आज मैं आपको एक पंचतंत्र की कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो बोलो, दादी दादी शुरू करो कहानी। एक बार दो गायें अपनी गौशाला में अपना चारा खाने जा रही थी। वह जैसे ही पहुँची, उन्होंने देखा उनके चारे के ऊपर एक कुत्ता बैठा हुआ था। दोनों गायें बहुत डर गईं। दोनों गाय ने बहुत हिम्मत से कुत्ते के पास जाकर बोला, कुत्ता जी कुत्ता जी, आप हमारे चारे के ऊपर से हट जाइए, हमें बहुत भूख लगी है। कुत्ता गायों के ऊपर ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा, भौ भौ भौ। बेचारी भूखी गाय, बेचारी भूखी गाय अपनी गौशाला से बाहर चली गई। उधर एक गाय ने सुझाव दिया कि हम बैल से जाके इस कुत्ते की शिकायत करते हैं। दोनों गायें बैल के पास गईं। बैल भैया बैल भैया, हमारे गौशाला में कुत्ता आ गया है, वह हिलने का नाम ही नहीं ले रहा, आप हमारी कुछ मदद कर सकते हो? बैल ने बोला, ठीक है, मुझे उस कुत्ते के पास ले चलो। दोनों गायें उस बैल को अपनी गौशाला में कुत्ते के पास ले चली। ए कुत्ते, तुम इस बेचारी गायों को क्यों तंग कर रहे हो? कुत्ता बैल के ऊपर भी ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा, भौ भौ भौ। बैल को गुस्सा आ गया कि मैं तो इससे ज़्यादा शक्तिशाली हूँ, ये मेरे ऊपर कैसे भौंक सकता है। बैल ने दो कदम पीछे लिए, अपने सींग नीचे करके कुत्ते की तरफ़ दौड़ने लगा। कुत्ते को कुत्ते को जैसे ही कुत्ते ने देखा कि बैल उसकी तरफ़ गुस्से में आ रहा है, कुत्ते ने सोचा कि अगर मैं इससे लड़ाई करूँगा ये तो मुझे ही मार देगा, इसलिए कुत्ता दुम दबाकर भाग गया। तो बच्चों, कैसी लगी दादी की कहानी? बच्चों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों की चीज़ों पर अपना अधिकार नहीं जताना चाहिए। धन्यवाद।